हलो स्टुदेंट्स वेलकम तो केमिकल साइन्स और लास्ट क्लास ने बच्चों हमने डिसक्स किया था क्लासिफिकेशन ऑफ डाय ठीक है और उसमें हमने दो टाइप क्लासिफिकेशन देखा था एक on the basis of structure and second type का जो था on the basis of method of application ठीक है मतलब उस डाय को कैसे apply किया जाता है तो उसके कुछ एक लास्ट पहला एक्जामपल हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था डिरेक्ट डाय तो उसका एक और एक्जामपल होता है बच्चो वेट डाय जो एक्जाम में आता है कई बार ठीक है तो आज colorless soluble compound have great affinity for cotton and other cellulosic fiber indigo is a good example of wet dye ठीक है यह कैसे insolubent water होती है बट जो इनकी reduced form होती है न वह colorless soluble compound होते हैं and have great affinity for cotton and other cellulosic fiber ठीक है cotton or cellulosic fiber में apply करने के लिए बहुत perfect dye होती है ठीक है बहुत then indigo is a good example of wet dye ठीक है indigo एक बहुत famous dye है जो आपके exam में अलग से topic भी है जो मैं पढ़ाऊंगा आपको इसका बहुत famous example है इसका wet dye का the colorless luco form of the indigo is first introduced into the fabrics ठीक है and then insoluble indigo blue is formed ठीक है फिर आप है करना है colorless luco form जो है उसकी indigo की उसको आपने पहले अपने fabric में introduce करा देना है मतलब उसमें test लगा देना है जैसे भी आप उसको यूश करना है then the insoluble indigo blue is formed on fabric by atmospheric oxidation ठीक है तो क्या हो जाएगा insoluble indigo blue is formed on fabric by atmospheric oxidation ठीक है automatically हो जाएगा blue color में convert हो जाएगी ठीक है yes atmospheric oxidation में देखिए अब यह atmospheric oxidation कैसे होता है बहरे तो मैंने आपको बता है कि उसके आप direct form जाएग उसको कैसे बड़ा है complicated सा यह देखिए बच्चो आपको structure सारे ही याद करने होंगा ठीक है आपको बिल्कुल by heart structure होने चाहिए और यह बच्चो सिर्फ practice से ही आते हैं ठीक है जब हम अभी after कुछ classes आपके example discuss करेंगे न है इंडाइस के तो हम इनको form करेंगे देखेंगे कैसे बनते हैं तो आपको उसको practice करना है बच्चो प्रैक्टिस करने के सांसांत ही आप उसको सीख पाओगे कैसे यह बार-बार आपको form करने है ठीक है एक्जाम्पल वाह एक्जाम में तो कोशिन आएगा ना यह देखेंगे यह आपका indigo dye है ठीक है क्या है indigo blue यह इंसॉलिबल इंडीग ब्लू है तो आपको बताया ना मैंने इंसॉलिबल रहता है बट इसकी reduced form जाय solibell होती है ठीक है तो यह है आपका indigo indigo dye इंसॉलिबल इंडीगो इंसॉलिबल इंडीगो ब्लू यस दिखा ही पढ़ रहा है ठीक है इंसॉलिबल इंडीगो ब्लू ठीक है अब इसका reduction करके दिखाता हूँ मैं आपको reduction oxidation दोनों फॉर्म एक दूसरे के वह reversible है आप चाहोँ तो उसको फुर्थर oxidize करके यहीं convert कर सकते हूँ means that's oxidation ठीक है देखिए अब इसका reduction कैसे करना है ठीक है मैं forward चल रहा हूँ मतला मुझे इसका reduction करना यह oxidized form है पर रहे reduction form देख लिए कैसे हुगा कुछ नहीं करना है आपको बच्छों ध्यान से देखेगा इस oxygen को hydrogen देदेना है ठीक है इस oxygen को single is double bond वो को single bond में convert करके hydrogen इसको देदेना है ठीक है तो देखिए कैसे होता है मैं बताता हूँ आपको complete structure यह देखिए दुबारा से हम वहीं draw कर लेंगे बिल्कुल same structure c बस से double bond नहीं हो गए हां क्या हो जाएगा बच्छों o h और यह क्या है आपका n h कुछ इस तरीके से और यह double bond shift c single bond c n h and अब फिर से यहां double bond c और यह o h यह देखिए double bond ठीक है कुछ इस तरीके से हो जाएगा एक ring यहां पर भी attach जाएगी यह देखिए ठीक है अब आपको दिखाई पड़ रहा होगा यह इसकी बच्छों reduced form है आप दिखाई पड़ रहा है आपको देखिए यह ketonic group आपका alcohol में convert हो रहा है आप ऐसे भी समझ सकते हो देखिए डिरेक्ट ketonic group है ना कहां convert हो गया alcohol में convert हो यह दिस इंडीगो ब्लू इंडीगो वाइट इंडीगो वाइट सॉल्यूबल इन वाटर सॉल्यूबल इन वाटर ठीक है तो समझ वाया ना तो यह बच्छा आपकी क्या थी वैट डाई थी आपने देखा कैसे वैट डाई है आप इसको पहले मतलब सॉलूशन फॉर्म में जाकर कही वैट फॉर्म में ही इसको इंडीगो ब्लू था दें रिडक्षन फॉर्म रिडक्षन किया मंदर रिड्यूजर फॉर्म जो इसकी होती ही वही क्या होती है इंडीगो वाटर सॉल्यूबल होता है क्लियर तो यह एक्जाम्पल था वैट डाई का